Hello friends, dailyastrotips में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे कुंभ राशि की। कुंभ राशि का 2021 वर्ष कैसा रहेगा और क्या रेमेडीज रहेंगी। तो ये उसकी वर्ष प्रवेश कुंडली है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले मंथ डेट्स का थोड़ा ओवरव्यू दूंगा और लास्ट में रेमेडीज की बात करेंगे। ज़्यादा जानकारी के लिए आप किसी अच्छे एस्ट्रोलॉजर, होरोस्कोप रीडर से कंसल्ट कर सकते हैं। तो चलिए लेट गेट स्टार्टेड। तो दोस्तों, कुंभ राशि पे भी शनि ट्वेल्थ हाउस में होने के कारण साढ़े सती का प्रभाव बना रहेगा कुंडली पे। फलस्वरूप वही आय कम, खर्चा अधिक, घरेलू कारोबार संबंधी उलझने रहेंगी। पति पत्नी में तनावपूर्ण संबंध रह सकते हैं, परंतु शनि राशि स्वामी होने तथा 6 अप्रैल से लेकर 13 सितंबर तक गुरु इस राशि पर संचार करने से मान सम्मान, धार्मिक व आध्यात्मिक कार्यों में प्रवृत्ति बढ़ेगी और अच्छे रिजल्ट मिलेंगे इन ड्यूरेशन के दौरान 16 अप्रैल से लेकर 13 सितंबर 2021 तक। ठीक है, उसके बाद अगर बात करूं 12 फरवरी से लेकर 13 मार्च तक सूर्य का इस, इस राशि पे संचार रहने के संचार रहने तथा 14 मार्च से लेकर 13 अप्रैल तक मीन, मीन स्थित सूर्य पर शनि की दृष्टि के कारण कार्यों में थोड़ा विघ्न पड़ सकता है, क्रोध अधिक, नेत्र का, नेत्र, आईज रिलेटेड कोई प्रॉब्लम हो सकती है, स्वास्थ्य हानि या मानसिक तनाव की स्थिति बन सकती है। 1 जनवरी से 28 मार्च तक काल सर्प योग का योग भी बन रखा, बनता है, तो ये एक घरेलू तनाव बनाए रखेगा। दो जनवरी से लेके 19 जुलाई तक मंगल की अष्टम दृष्टि तथा मंगल शनि के समसप्तक योग रहने से और 20 जुलाई से लेके 4 सितंबर तक तथा मंगल सितंबर तक मंगल की, 20 जुलाई से लेकर 4 सितंबर तक मंगल की तथा 16 अगस्त से लेकर 15 सितंबर तक सूर्य की दृष्टि रहने से क्रोध, तनाव, गुप्त चिंताएं रह सकती हैं जातक को। और 23 मई से लेके 10 अक्टूबर तक राशि स्वामी शनि वक्री रहने के कारण कार्यों में संघर्ष थोड़ा, यानी कि जिसे हम हार्डवर्क कह सकते हैं वो बढ़ सकता है और इन द सेम टाइम खर्चे भी बढ़ सकते हैं साथ में। तो ये दोस्तों कुंभ राशि का 2021 ईयर का एक ओवरव्यू रहा विद डेट्स एंड मंथ्स। और क्विकली अब हम कर लेते हैं रेमेडीज़ की बात। तो रेमेडीज़ अवश्य ही फॉलो करिए। मैं हर वीडियो में ज़्यादा रेमेडीज़ पे फोकस करता हूँ क्योंकि आप अगर आप श्रद्धा से करोगे तो आपको डेफिनेटली बेनिफिट मिलेगा। और नो डाउट हर जातक की अपनी अलग कुंडली होती है, तो किसी को क्या सूट करेगा, बट जो ये रेमेडीज़ हैं पर्टिकुलर वर्ष इन राशियों में और जो उपाय बताए गए हैं सभी राशियों में, तो वो सब पे इम्प्लीमेंट होता है, हर जातक पे इम्प्लीमेंट होता है जिसकी भी जैसी कुंडली है। तो आप अवश्य उसे फॉलो कीजिए। तो उपाय पहला क्या है दोस्तों? शनिवार वाले दिन भगवान शिव को, शिवलिंग को कच्ची लस्सी, बेलपत्र, एक चुटकी शक्कर डालकर ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करते हुए चढ़ाएं। ये करने के बाद पीपल को भी जल अर्पण करें। यानी कि शिवलिंग पे कच्ची लस्सी में एक बेलपत्तर, एक चुटकी शक्कर डाल डाल के और ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करते हुए कच्ची लस्सी शिवलिंग पे चढ़ाएं। और चढ़ाने के बाद मंदिर में ज़्यादातर पीपल का आसपास आपको पेड़ मिल जाएगा, तो शिवलिंग के बाद पीपल पे भी जल अर्पण करें, ठीक है। और दूसरा उपाय क्या है दोस्तों? अपने जन्मदिन वाले, आ, अपने बर्थडे वाले दिन और सात शनिवार कोई भी चूज कर लीजिए, अंधे लोगों या कुष्ठ रोगियों को दवाइयाँ, कच्चा अनाज या वस्त्र इत्यादि जो भी आपकी सामर्थ्य अनुसार आप दे सकते हैं, से उनकी सेवा करिए। ये जातक के लिए अति शुभ रहेगा। तो दोस्तों प्रभु आपका कल्याण करें, इसी आशा के साथ ये मैं वीडियो समाप्त करता हूँ कुंभ राशि की 2021। और नेक्स्ट वीडियो हम लास्ट जो है वो मीन राशि पे लेके आएंगे 2021 पे। धन्यवाद।